December 2022 में चाइना ने Zero COVID Policy को end किया जिसके बाद चाइना में COVID बहुत देजी से फैला और बहुत लोगों की death हुई लेकिन क्या आप जानते हैं कि चाइना में Zero COVID Policy गलती से end हुई देखिए चाइना की Central Government ने 7th December को COVID के 10-point guidelines पब्लिश करी जिसमें clearly mentioned था कि Zero COVID Policy को धीरे धीरे रिलाक्स किया जाएगा लेकिन Zero COVID Policy के against protests के चलते लोकल गॉर्मेंट ने इस 10-point guidelines को अपने हिसाब से interpret किया और protests को शान्त करने के लिए इसे use किया और इसी लिए Zero COVID Policy लोकल गॉर्मेंट द्वारा चाइना में एकदम से हटा दी गई और वहाँ पर ये हर्श हुआ दोस्तों ये incident लोकल गॉर्मेंट और सेंट्रल कमांड के बीच disconnect शो करता है जो आने वाले समय में जी के लिए चाइना में सबसे बड़ा खत्रा बन सकता है